Welcome all of you on my YouTube channel Economics with Excellence. आज की मेरी इस वीडियो में हम मनी एंड बैंकिंग स्टार्ट करेंगे और मनी एंड बैंकिंग में हम इसमें सबसे पहले इसका ओरिजिन स्टडी करेंगे और इसमें जो मनी एंड बैंकिंग की डेफिनेशन है और उसका क्या मीनिंग है इसको हम समझेंगे और इसके साथ साथ ही barter system जो है इस पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्टली मनी की जब हम बात करते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि बेसिकली जो मनी है, जो जनरल कॉन्सेप्ट में स्टूडेंट समझते हैं, मनी जो है जो कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, जैसे कि आजकल की जो करेंसी है हमारे देश का रुपया है, उसको हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में मानते हैं। तो जो मनी है, money is anything that serve as a medium of exchange. इसका मतलब है कि मनी वो है जिसका यूज जो है हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज के लिए कर सकते हैं। और मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या है? ये जो है मीन्स ऑफ पेमेंट है, यानी कि अगर हमें कोई चीज़ लेनी है तो उसके बदले में जो हम भुगतान करते हैं इसको जो है हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज कहते हैं। और मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या है? मनी है। मनी क्या है? एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। मनी को समझने के लिए हमें इसकी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा और इसमें देखेंगे हम कि जो मनी है उसका ओरिजिन किस प्रकार से हुआ, मतलब जो ह्यूमन सोसाइटी है उसको ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी कि जो मनी का आविष्कार है वो स्टार्ट हुआ। जैसे कि हम सब जानते ही हैं कि जो नेसेसिटी है, necessity is a mother of invention. So इसी के लिए जो barter system है उसमें उसके चलते कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, इसी के चलते जो है वो मनी का आविष्कार हुआ था। तो चलिए इसमें समझते हैं कि जो barter system है बेसिकली वो क्या है और इसकी जो स्टार्टिंग है वो कहाँ से हुई। So the barter system is direct exchange of goods with goods without use of money is called barter exchange. Barter system में क्या था कि जो वस्तुएं थी उसका वस्तुओं के साथ जो था वो एक्सचेंज किया जाता था। इसका मतलब ये है कि अगर हमें कोई वस्तु खरीदनी है तो उस वस्तु के बदले में हमें दूसरी वस्तु का भुगतान करना पड़ेगा। It means कि जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज था उस समय पर वो क्या था? वस्तु। वस्तु से ही दूसरी वस्तु को जो है वो खरीदा जा सकता था। इसी को ही हम वाटर एक्सचेंज भी कहते हैं। इसलिए जो इकोनॉमिक एक्सचेंज सिस्टम था उस समय का, वो जो था वस्तुओं के साथ वस्तुओं का जो एक्सचेंज था वो किया जाता था। इसको जो है हम barter system कहते हैं। सो, उस समय की जो अर्थव्यवस्था होती थी वो पूरी की पूरी वाटर एक्सचेंज पर जो थी वो डिपेंड करती थी। वाटर एक्सचेंज की जैसा मैंने आपको बताया गुड्स का गुड्स के साथ ही एक्सचेंज होना, तो इसी को जो है हम commodity for commodity exchange economy भी कहते हैं।
सो, अगर कोई भी चीज़ है जिसको हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं तो वो हमें समझने में और भी ज़्यादा आसान हो जाती है। तो barter system का हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें कि एक जो कपड़ा बनाने वाला है वो जो है किसी फार्मर को जो है वो कपड़े देता है और उसके बदले में वो फार्मर से जो है वो कुछ ना कुछ गेहूँ या फिर कोई भी चीज़ जो है वो लेना चाहता है। सिमिलरली जो फार्मर है वो अपनी गेहूँ का जो उसका सरप्लस है उसके बदले में कोई भी जो चीज़ वो है जो है वो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकता है, जैसे कि शूज़ का हल या कोई भी चीज़ जो भी उसका सरप्लस है, जो फार्मर है उसका सरप्लस जो है एग्रीकल्चर की जो जितनी भी उसने फसलें उगाई हैं उसमें ही हो सकता है, जैसे कि वीट, राइस और मेज़। सो इसी के अकॉर्डिंग जो है फार्मर अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई भी जो वस्तु है वो ले सकता है। सो barter system में क्या था कि इस प्रकार के एक्सचेंज से जो था वो दोनों साइड्स की जो रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो जाती थी। It means कि वस्तुओं का वस्तुओं के साथ जो आदान प्रदान था या फिर जो एक्सचेंज था वो उस समय फुलफिल होना चाहिए या फिर जो दूसरे व्यक्ति की रिक्वायरमेंट है वो उसको फुलफिल करना चाहिए। सो, जब स्टार्टिंग में barter system था वो शुरू हुआ था, जब लोगों को नीड महसूस हुई कि जो barter system है या फिर जो एक वस्तु का दूसरी वस्तु के साथ एक्सचेंज है वो होना चाहिए, उसके बाद जो है इस सिस्टम को barter system का नाम दिया गया। और उसके बाद जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई, जो इनकी ट्रांजैक्शंस थी या जो नीड्स थी वो बढ़ती गई और इन्हीं बढ़ती नीड्स के साथ साथ ही इस सिस्टम में इनकन्वीनियंस जो था या फिर जो डिफ़िकल्टीज थी वो आने शुरू हो गई थी। कोई भी जो चीज़ है जब वो बढ़ने लगती है तो उस पर जो है एक तरह का प्रेशर बन जाता है। जैसे कि अगर पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है तो वो एक दूसरे के साथ जो जब barter system स्टार्ट हुआ था तो पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही थी तो उसी के साथ साथ जो जो इंडिविजुअल की रिक्वायरमेंट्स थी वो भी बढ़ रही थी और उसी के साथ साथ जो एक देश के साथ दूसरे देश के लिए जो ट्रेडिंग थी वो भी जो थी वो धीरे धीरे इंक्रीज़ होने लगी थी। तो इन्हीं सभी की जो प्रॉब्लम्स है, इन सभी प्रॉब्लम्स के चलते जो था इस barter system में जो थी वो इनकन्वीनियंस होने लगी थी, इसमें डिफ़िकल्टीज सामने आने लगी थी। सो, इसीलिए इन्हीं प्रॉब्लम्स को जो है हम barter system में आगे डिस्कस करेंगे कि barter system में जब एक्सचेंज होता था तो इनको जो है इंडिविजुअल्स को जो है या जो लोग थे वहाँ के उस समय के, उनको कौन कौन सी डिफ़िकल्टीज थी ऐसी जो जिसका सामना करना पड़ा था और जिसके कारण जो मनी थी उसका ओरिजिन हुआ। तो फर्स्ट इसमें जो डिफ़िकल्टी है वो है lack of double coincidence of wants. Double coincidence of wants means what one person want to sell and buy must coincide with what some other person want to buy and sell.
इसका मतलब है कि जो दोनों जो पर्सन है उनके उनके बीच में जो है वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि एक व्यक्ति मान लीजिए गेहूँ देकर गाय खरीदना चाहता है तो उस व्यक्ति को सबसे पहले दूसरा व्यक्ति ढूंढना पड़ेगा जिससे, जो कि उससे गेहूँ भी ले ले और उसके बदले में उसको गाय भी दे दे। तो ये जो सारी चीज़ें थी, ये जो प्रॉब्लम थी, ये डबल कोइंसिडेंस की प्रॉब्लम जो थी वो barter system में सामने आ रही थी। और सेकंड एग्जांपल इसमें है कि जो एक जूट का प्रोड्यूसर है उसको जो है वो शूज़ चाहिए। It means कि एक जो प्रोड्यूसर है वो जूट प्रोड्यूस कर रहा है, उसके बदले में जो है वो उसको शूज़ चाहिए। तो उसको उस शूज़ वाले व्यक्ति या फिर जो प्रोड्यूसर है उसको ढूँढने में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज हो सकती हैं, या फिर हो सकता है कि उसको जो शूज़ मेकर है वो मिले ही नहीं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये डबल कोइंसिडेंस में आ रही थी। It means कि उसका एक इंसान को जो है उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है वो चीज़ें नहीं भी मिल सकती थी। ये जो प्रॉब्लम थी ये डबल कोइंसिडेंस की प्रॉब्लम थी। और जो सेकंड barter system की प्रॉब्लम थी कि जो कोई भी कमोडिटी थी उसका जो था वो कॉमन मेजर नहीं था। It means कि जो उनके एक्सचेंज के साधन थे उसमें कोई भी उनका कोई भी कॉमन मेजर नहीं था। जैसे आज के टाइम में जो है वो हमें पता होता है कि हमें दस रुपये में कितनी चीज़ मिलेगी और सौ रुपये में कितनी चीज़ मिलेगी। तो उस समय पर ये जो कॉमन मेजर ऑफ वैल्यू था ये नहीं था। It means कि जो यूनिट थी मेजरमेंट की वो नहीं थी। और ये प्रॉब्लम कब आती थी? उस समय जब दो वस्तुओं का एक्सचेंज होता था। अब दो वस्तुओं का एक्सचेंज, जैसे गेहूँ और गाय का एक्सचेंज हो रहा है, तो उनको मतलब ये चीज़ पता नहीं थी कि जो गेहूँ है कितने केजी की अगर गेहूँ देंगे तो उसके बदले में गाय आएगी। सो उस समय हर किसी चीज़ की या फिर हर, हर किसी जो आर्टिकल थी उसकी जो थी वो डिफरेंट डिफरेंट जो थी वो वैल्यूज़ थी और थाउजेंड ऑफ आर्टिकल जो थे उस समय जो प्रोड्यूस किए जाते थे और एक्सचेंज किए जाते थे। सो इसी के चलते जो था वो मेजर ऑफ वैल्यू के तहत इनको जो थी वो दिक्कत आ रही थी और इसी के चलते जो barter system है उसको ख़त्म कर दिया गया था बाद में और मनी का जो है वो ओरिजिन हुआ था। थर्ड इस, इसकी जो प्रॉब्लम थी barter system की वो थी standard of deferred payment. So जो डेफर्ड पेमेंट थी it means कि जो फ्यूचर पेमेंट्स करनी होती थी इनको करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता था, क्योंकि जो पेमेंट था वो वस्तुओं के रूप में करना एक बहुत ही चैलेंजिंग भरा काम था। इसलिए जो डेफर्ड पेमेंट्स थी उसमें भी जो डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ रहा था।
इस प्रॉब्लम के चलते जो दो पक्षों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं और उन्हीं कॉन्ट्रैक्ट्स के बदले में जो फ्यूचर पेमेंट्स आज के दौर में की जाती हैं, उस समय पर ये पेमेंट्स कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। सो जो फ्यूचर पेमेंट्स थी वो जो थी वो स्पेसिफाई गुड के लिए और सर्विसेज के लिए पॉसिबल नहीं थी और जो फ्यूचर पेमेंट्स है इन पर जो था वो इस प्रॉब्लम की वजह से उस समय का जो व्यापार था या फिर जो मार्केट थी उस समय की वो जो थी वो ज़्यादा काम नहीं कर पाती थी। जो barter system था उस समय, वो जो सिस्टम था उनका जो मेन वेल्थ था वो वो था गाय, वीट्स, पोटैटोज़ और जो भी जैसे नमक हो गया, ये जो सारी चीज़ें थी जो कि वस्तुओं के रूप में थी, ये उस समय का जो था वो वेल्थ होता था। तो इस वेल्थ को स्टोर करना, कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता था, या तो, या फिर तो ये ना के बराबर होता था। अगर कोई चीज़ है, कोई चीज़ अगर आपने स्टोर करनी है, करनी थी उस समय, तो वो जो चीज़ थी वो गल सड़ जाती थी, या फिर अगर जो कैटल्स है अगर उनको ही स्टोर करते थे लोग तो वो जो थे लंबे समय तक वो नहीं चल पाते थे और उनकी जो थी वो आकस्मिक मृत्यु वगैरह हो जाती थी। तो इसी के चलते स्टोरिंग में भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी देखने को मिली थी उस समय। और उसी के साथ साथ अगर कोई व्यक्ति जो था उस समय स्टोरिंग का जो था वो कोशिश भी करता था, तो इसमें जो थे बहुत ही ज़्यादा हाई कॉस्ट की जो स्टोरेज फैसिलिटी होती थी वो इसमें इन्वॉल्व थी। उनको जो है बहुत ही ज़्यादा हाई कॉस्ट पे करनी पड़ती थी वस्तुओं की होल्ड करने की, वस्तुओं को जो है वो स्टोर करने के लिए। फिफ्थ और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट इसका जो पॉइंट है वो है lack of divisibility of goods. इसका मतलब है कि जो वस्तुओं की डिवाइडेशन थी या, या जो वस्तुओं का विभाजन था वो उस समय पर कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। इसका एक एग्जाम्पल हम देखेंगे कि अगर किसी हाउस होल्ड को जो है वो अपनी काऊ के बदले में या फिर अपनी गाय के बदले में उसको कपड़े खरीदने हैं, तो उन कपड़ों की वैल्यू के बराबर वो अपनी गाय को आधा नहीं बांट सकते थे। तो इसके लिए अगर वो अपनी काऊ को आधा बांटेंगे तो इसके लिए उन्हें काऊ को मारना पड़ेगा। तो इसलिए ये डिविजिबिलिटी की भी प्रॉब्लम जो थी वो उस समय आ रही थी। सो, इसी डिविजिबिलिटी या फिर जो लैक ऑफ डिविजिबिलिटी के चलते जो था वो जो barter system के जो उस समय की जो मार्केट थी या फिर जो वाटर एक्सचेंज था वो लगभग इम्पॉसिबल के जो था वो बराबर था। और इन्हीं सारे जो disadvantages के चलते जो था barter system जो था वो ख़त्म कर दिया गया और जो मनी थी उसको जो है वो सोसाइटी में इंट्रोड्यूस किया गया। सो, इसी के साथ साथ thanks for watching my video and I hope कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और लाइक भी करेंगे।